और देश आज नौसेना दिवस मना रहा है ये दिन नौसेने कबलों की वीरता, समरपण और उपलब्धियों को समरपित है ये दिन ना केवल हमारी समुद्री सीमाओं की सुरक्षा में नौसेना की भूमिका को रेखांकित करता है बलके हिंद महासागर क्षेतर में शांति सुनिश्चुत करने में उनकी यूगदान को भी दर्शाता है भारतिय नौसेना ने 2024 को नौसेना असान्य वर्ष घूशुत किया है तो आईए इस खास दिन पर हम नौसेना की इतिहास, महात्वा और इसके बदलते स्वरूप को करीब से जानते हैं नौसेना दिवस हर साल 4 दिसंबर को ऑपरेशन ट्राइडिंट की याद में मनाया जाता है 1971 के भारत पाक युद्ध के दौरान भारतिय नौसेना ने कराची बंदरगाह पर सफल हमला किया था इस हमले में पाकिस्तान के कई नौसेनिक संसाधनों को नश्ट कर दिया गया था आपरेशन ट्राइडिंट में भारतिय नौसेना ने रणनीतिक कुशलता और अदम में साहस का प्रदर्शन किया था तबसे नौसेना दिवस भारत की समुद्री शक्ती का प्रतीक बन गया भारतिय नौसेना राश्ट्रिय सुरक्षा के लिहास से महत्पून 7500 किलो मीटर से अधिक तटरेखा की सुरक्षा करती है और हिंद महासागर क्शेत्र में अपनी सतर्क उपस्तिती बनाए रखती है साथ ही नौसेना मालाबार, मिलन और रिम ओफ पैसिफिक जैसे वैश्विक समुद्री अभियानों में भी भागिदारी करती है नौसेना, चक्रवात, बाड़ और सुनामी जैसी प्राकृतिक आपदाओं के दौरान राहत और बचाव अभियानों में मानुए सहायता मुहया कराती है नौसेना के समुद्री डकैती विरोधी अभियानों को न केवल भारत में बलकि विशुस्तर पर भी सराहना मिल रही है भारत को एक मजबूत समुद्री शक्ती बनाये रखने के लिए भारतिय नौसेना ने बीते वर्षों में आत्म निर्भरता और आधुनी की करण पर खासा जोर दिया है भारतिय नौसेना बलू वाटर क्षमताओं को बढ़ाने समुद्री निगरानी का विस्तार करने और साइबर सुरक्षा को मजबूत करने पर भी विशेश ध्यान दे रही है नौसेना ने रक्षा क्षेत्र में आत्म निर्भरता के लिए मेकिन इंडिया पहल के तहट भारतिय रक्षा उद्योगों के साथ साजेदारी की है पिछले पांच वर्षों के दौरान नौसेना के आधुनिकी करन बजट का दो तिहाई से अधिक हिस्सा स्वदेशी खरीद पर खर्च किया गया है जिसके परिणाम सरूप घरेलू रक्षा एकोसिस्टम का त्वरित विकास भी संभव हुआ है नौसेना दिवस के इस खास मौके पर देश भर में विभिन्न कारिक्रम आयोजित किये जा रहे हैं ओपन शिप इविंस, फ्लाई पास्ट और युध्यभ्यास प्रदर्शनी जैसे आयोजन आम जनता को भारतिय नौसेना के शोर और तकनीकी क्षमता से परिचित कराते हैं